चलो तब भाई अब हमरे मन दलहनी फसल में बोदी के जानब। इकर उन्नत प्रभेद कौन कौन है? इकर उन्नत प्रभेद में पंत लोबिया दू आहे। बुने कर दूरी खरीफ लगिन 45 सेंटीमीटर और 15 सेंटीमीटर और गर्मा लगिन 30 सेंटीमीटर और 15 सेंटीमीटर बेस रहेल। तैयार होए में लागे बेरा। बोदी कर फसिल 75 से 80 दिनक भीतरे तैयार हो जाए। इकर से औसत उपज भेटायल 12 से 15 क्विंटल प्रति हेक्टर। चलो खेत कर तैयारी कैसे करल जाए भाई? इकर लगिन दो तीन धाव देसी हर से खेत के बेस नियर जोत के पटा चलाए देख चाहिए। जोतेक बेरा गोबर का सड़ल माइंद पाँच टन प्रति हेक्टर कर दर से खेत में बेस से मिलाए देख चाहिए। बोदियो ऊंच भूई कर फसिल आहे, सेहले खेत में पानी कर जमाव नी रहे चाहिए। बुने कर बेरा का है? खरीफ कर बोदी के जून कर दोसर हफ्ता से जुलाई कर दोसर हफ्ता तक लगाए देख चाहिए और गर्मा कर बोदी के फरवरी कर दोसर हफ्ता से मार्च कर दोसर हफ्ता तक लगाल बेस रहे। बिहिन कर दर 40 किलोग्राम प्रति हेक्टर रहे चाहिए। इकर में उर्वरक 20 अनुपात 40 अनुपात 20 अनुपात 20 किलोग्राम एन पी के एस के प्रति हेक्टर में प्रयोग करे चाहिए। इकर अलावे और उर्वरक कर प्रयोग है। पहिल है यूरिया, इकर मात्रा रहे चाहिए 10 किलोग्राम प्रति हेक्टर। दोसर है डीएपी, इकर मात्रा रहे चाहिए 88 किलोग्राम प्रति हेक्टर। तीसर है म्यूरेट ऑफ पोटास, इकर मात्रा रहे चाहिए 40 किलोग्राम प्रति हेक्टर। भाई इकरो में जीवाणु खाद कर प्रयोग होवत है। बुने से पहले बिहिन के राइजोबियम कल्चर से दवाई कर ले बेस रहेल। अब देखती निकाई और गुड़ाई। इकरो में दो धाव निकाई गुड़ाई दरकार है। पहिल धाव निकाई गुड़ाई बुने कर 20 दिन कर बाद कर देख चाहिए और दोसर धाव 40 दिन कर बादे कर देवें। कटनी है, दौरी है और दाना कर भंडारण। बोदी कर फर एके धाव में पाइक के तैयार हो जाए। सहेले इकर कटनी दौरी सहज होयल। पाके कर पाछे फर कर रंग भूरा से करिया या भाटा रंगक हो जाए और पौधाओ पियर हो जाए। फसल के एके धाव में हसुआ से काट के रौद में बेसनियर सुखाए देवें। तले समाट से ढेढ़ाए के दाना के छिनगाए देवें। दाना मन के रौद में बेस से सुखाए के भंडारण कर लेवें।